आजकल जहां पूरी दुनिया बॉलीवुड हॉलीवुड के सेलिब्रिटीज के पीछे भाग रही है और नए नए एक्टर एक्ट्रेसेस बॉलीवुड में डब कर रहे हैं लेकिन इतनी भीड में भी बिना किसी फिल्म या टीवी शो में नजर आये हुए भी अपनी अलग प खासे फॉल्वर्स भी होते हैं लोग फिल्मों से ज्यादा इनकी वीडियोस देखना पसंद करते हैं और उन्हें कहते हैं यूट्यूबर्स जो कि आपको अपनी वीडियोस के जर्ये हसाते हैं गुद-गुदाते हैं और छोटी सी ही वीडियो में एक ऐसा मैसेज दे जाते जो शायद फिल्मों में तीन घंटे में भी नहीं मिल पाती तो चलिए आज हम आपको बताने जा रहे हैं एक ऐसे ही यूट्यूबर के बारे में जिसका नाम है आशिस चंचलानी अगर आप कॉमेडी वीडियो देखते हैं तो इन्हें तो आप जानते ही होंगे तो किसी भी ब अबल मीनिंग बना कर आपको हसाते हैं और गुद्धुदाते हैं वही अगर बात करें उनके फैमली बैक्ग्राउंड की तो उनका जन मुंबई में हुआ और उनकी पढ़ाई लिखाई भी मुंबई में ही पूरी हुई और बच्पन से ही एक्टिंग का शौक रखने वाले आशीस पढ़ने में भी काफी अच्छे थे लेकिन काफी हेल्दी होने के वज़ा से उन्हें एक्टिंग में कहीं भी काम नहीं मिल पाया और इन सब बातों से परेशान होकर उन्होंने अपनी पढ़ाई पर ध्यान देना शुरू कर दिया लेकिन आखिर कब तक वो अपने पैशन को दबा कर रख सकते थे उन्होंने सोच लिया कि अब कॉमेडी करके ही मुझे आगे बढ़ना है और शुरू कर दी अपनी शूटिंग उनकी कुछ वीडियो पर लोगों का कुछ खास रिस्पॉंस तो नहीं आया लेकिन धीरे धीरे लोग उन्हें काफी पसंद करने लगे और आज आशीस एक ऐसा चेहरा बन चुके हैं यूट्यूब जो हर कोई सिर्फ उनके नाम से ही समझ लेता है कि अगर उनके नाम की कोई वीडियो है तो जरूर हसाने वाली होगी जरूर कोई ना कोई कॉमेडी वीडियो होगी नेक्स्ट नाइन लाइव से चान्नीगी रिपोट